हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। गाइज आप मुझे हेड सेव किए हुए देख रहे होंगे। एक्चुअली में हेड सेव हुआ था, हेड सेव मैंने कराया था, लेकिन उसका रीजन था कि मेरे गांव में एक मेरी दादी डेथ कर गई थी, उस कारण। बाकी आज का जो टॉपिक है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि मुझे दो से तीन बार हेयर लॉस हो चुका है और मैंने काफी हद तक उसको रीग्रोथ किया है। दो बार बहुत अच्छे से हुआ, थर्ड टाइम थोड़ा स्लो हुआ। तो वही एज के हिसाब से मैंने बोला है कि Hair Regrowth सब पे पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। तो आप ये सारे फोटोग्राफ्स देख सकते हो। जब वर्स्ट कंडीशन हो चुका था तो ये सारे मेरे कंडीशन हो चुके थे हेयर्स के, आप देख सकते हो। सो, ऐसा आप मत समझना कि एक बार मैंने कई बार मुझसे भी रूटीन फॉलो नहीं हो पाता है लंबे टाइम तक। भाई मेरा जेनेटिक वीक है बहुत ज्यादा, तो फिर से मेरा जो बाल है पतले होने लग जाते हैं, Hairfall होने लग जाता है, और जब वक्त से पहले ध्यान ना दूं तो ये सारे हाल भी हो जाते हैं। तो ये जो लाइफ है जिसका वीक हेयर है वो आप समझ लो कि एक मैराथन है। आप इसको कोई रेस मत समझो कि छह महीने एक साल मैंने कर लिया और मेरे बाल हमेशा के लिए ठीक हो जाएंगे। जी बिल्कुल भी नहीं। ये जिनके जेनेटिक अच्छे हैं ना उनको तो ये सोचना ही पड़ता है, लेकिन जिनके जेनेटिक हम जैसे हैं हमें प्रॉब्लम बार बार फेस करना पड़ता है। तो हेयर केयर आपको एक मैराथन के रूप में लेना पड़ेगा। तो मेरे साथ भी वैसा ही हुआ, कई बार लगातार दो साल तक अच्छा हेयर केयर किया, फिर लगा छह सात महीने मैंने एकदम उल्टा पुल्टा सब कुछ शुरू किया, तो फिर से हेयर लॉस बहुत जगह पे बॉल्डनेस स्पॉट से आ गए। तो वही चीज है मैं बता रहा हूं, मेरे साथ जब खुद दो से तीन बार ये चीज होना पड़ा, मैं बस ये था कि जब होने लगता था तो मैं रोक देता था। उसका कारण था गाइस आप लोग भी, मुझे लगता था कि मेरा ही हेयर लॉस हो जाएगा और फिर मैं यहाँ लोगों को कैसे बता पाऊंगा। तो उस कारण से भी कई बार होता था कि छह से सात महीने पे जब बहुत ज्यादा हेयर लॉस हो जाता था तो मुझे बहुत डर लगता था और फिर मैं अच्छे लाइफस्टाइल की तरफ बढ़ जाता था। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट हेयर लॉस के बारे में बताऊंगा, चाहे आपका वो किसी भी पैटर्न का हो, क्योंकि हेयर लॉस पैटर्न बहुत सारे टाइप से, किसी का यहाँ से वॉल्डनेस शुरू होता है, किसी का क्राउन से, तो बहुत तरीके का वॉल्डनेस हो जाता है। तो आपका कोई सा भी हेयर लॉस, बट मैं ये चीजें आज बहुत सिंपल कर देने वाला हूं आज की वीडियो में कि आपका कौन सा Hair Condition होगा तो उसमें आपको कौन सा नेचुरली कौन सा प्रोडक्ट यूज करना चाहिए, वही सारी सॉल्यूशन मैं आपके एज ग्रुप के अकॉर्डिंग एंड आपका बॉल्डनेस पैटर्न कोई सा भी हो उसके अकॉर्डिंग आज के वीडियो में बताऊंगा। आज की इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना गाइस, एक सेकंड भी स्किप मत करना, क्योंकि आज मैं एक समराइज वे में बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन आपके एज के अकॉर्डिंग मैं बता देता हूं अपने पूरे पास्ट एक्सपीरियंसेस से। सो, सबसे पहले आते हैं वो लोग जिनका है चौदह से सत्रह है। हाँ जी, चौंकिएगा नहीं, क्योंकि मेरे इंस्टाग्राम पे चौदह से सत्रह साल के लड़के भी अपने बॉल्डनेस पैटर्न की फोटोज भेजते रहते हैं। शुरू में मैं भी चौंका था, लेकिन अब चौंकता नहीं हूँ, क्योंकि ऐसे बहुत सारे लड़कों ने मुझे पिक्स भेज रखे हैं। तो इससे पता चल रहा है कि आजकल चौदह से सत्रह साल के एज ग्रुप में भी बॉल्डनेस बढ़ते जा रहा है। तो अगर आप भी उसी एज ग्रुप के लड़के हो तो आपको कोई भी एक्स्ट्रा चीजें करने की जरूरत नहीं है, आपको आराम से नेचुरली ही सारी चीजों को फॉलो करना है, चाहे वो प्रॉपर डाइट हो, चाहे वो वर्कआउट हो, ये चीजें। एंड थोड़ा बहुत ब्लड सर्कुलेशन के लिए आप केयर कर लो। एंड अगर आप किसी भी फालतू एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो, एडिक्शन हो किसी भी चीज के नशे के लत में, क्योंकि इस एज ग्रुप में लोग आजकल बहुत ज्यादा नशे में पड़ रहे हैं, तो मैं यही कहूंगा उस एडिक्शन से छुटकारा पाओ। एंड वो सारी चीजें भी मैं आप समझ रहे होगे, उससे भी आपको दूर रहना है। नो फैप को फॉलो कर सकते हो तो वो आप कर सकते हो, तो वो बहुत ही अच्छा रहेगा। एंड इस एज ग्रुप वालों का बहुत इजीली नेचुरल तरीके से ही आप हेयर को रीग्रोथ कर पाओगे। आप खुद देखना, जब आप अपना लाइफस्टाइल चेंज करोगे आपका Hair Regrowth होने लग जाएगा। बाकी डाइट के लिए आप मेरी ये वाली वीडियो देख लेना। और मैं सोच रहा हूं कि 2022 में एक न्यू अपग्रेडेड डाइट अभी का मैं बनाऊं, तो अगर आप लोग नीचे कमेंट करना तो मैं एक डाइट पे भी अच्छा वीडियो लाऊंगा। लेकिन ये पुरानी वीडियो भी काफी अच्छा है, आप यही वीडियो देख लेना। तो आपको डाइट से रिलेटेड कोई चिंता नहीं करना, एकदम मिडिल क्लास फैमिली वाली डाइट है, ज्यादा कुछ हाईफाई नहीं है। आप आराम से कुछ चीजें अपने अकॉर्डिंग मेंटेन करके आप डाइट ले सकते हो। बाकी वर्कआउट का बात रहा तो हफ्ते में 3 से 4 दिन आप वर्कआउट कर लो, बहुत ही अच्छा रहेगा। बाकी प्रॉपर स्लीप 7 से 8 घंटे की, तो ये चीजें अगर आप प्रॉपर से करोगे। एंड हेयर केयर में जैसे शैम्पू कर लिया, ऑयलिंग कर लिया, हफ्ते में 2 बार शैम्पू, 2 बार ऑयलिंग, वही नहाने से पहले ऑयलिंग कर लो, 1 घंटे के बाद शैम्पू कर लेना है। तो एक प्रॉपर जब आप रूटीन फॉलो करोगे ना, एंड अगर आप एडिक्शन के किसी भी लत में उसको छोड़ के आपका Hair Regrowth naturally एंड बहुत ही फास्ट तरीके से होने लग जाएगा। क्योंकि मैंने पहले ही बता रखा है कि जो Hair Regrowth का जो प्रोसेस है नेचुरली वो आपके एज पे डिपेंड करती है एंड आपके अवेयरनेस टाइमिंग पे कि आपने उसे कब ऑब्जर्व कर लिया कि नहीं मेरा ये यहाँ से बहुत ज्यादा पीछे बाल जा चुका है, यहाँ पे मुझे बॉल्डनेस स्पॉट आ चुका है। अगर आपने सही समय पे ऑब्जर्व कर लिया तो वो टाइमिंग बहुत ज्यादा डिपेंड करती है। जैसे 14 से 17 के बीच में अगर आपको बॉल्डनेस हो रहा है, Hairfall हेयर लॉस हो रहा है आपकी कुछ गलत एक्टिविटीज की वजह से, तो भाई आपका बहुत ही फास्ट रीग्रो हो जाएगा। बस आपको अपना लाइफस्टाइल चेंज करना है। फिर वैसे ही 18 से 20 भी बहुत फास्ट होता है, फिर वैसे ही 20 से 24 के एज ग्रुप में थोड़ा स्लो हो जाता है, फिर वैसे ही 24 से 30 में और स्लो हो जाता है। तो ये एज पे बहुत ज्यादा डिपेंड करता है, क्योंकि मुझे खुद 2 से 3 बार हुआ है एंड अलग अलग एजेस में हुआ है, तो मुझे पता है पहली बार जब मैंने रिकवर किया था, रीग्रोथ मेरा हुआ था, तो बहुत फास्ट हुआ था एंड बहुत इजीली हुआ था। सेकेंड बार जो पहले के कंपैरिजन में थोड़ा स्लो हुआ एंड थर्ड बार जो हुआ वो बहुत ज्यादा स्लो हुआ। तो ये चीजें एज पे डेफिनेटली डिपेंड करती है एंड एक अवेयरनेस टाइमिंग पे बहुत ज्यादा डिपेंड करता है कि आपने ऑब्जर्व कर लिया, जैसे कि आपका बाल झड़े हुए 3-4 महीने हुए, तो उस कंडीशन में होता क्या है कि आपके जो हेयर फॉलिकल्स होते हैं वो पतले हुए रहते हैं, आपके बाल पतले हो जाते हैं।
बस अब उसकी, उसको पोटेंशियल, उसको आपका लाइफस्टाइल अच्छा नहीं है तो वो अब झड़ने के कगार पे है, लेकिन जड़ जो है वहीं पे लाइव रहता है, डेड नहीं हुआ रहता है। बस आपके बाल बहुत ज्यादा थिन हो जाते हैं, जिस कारण से लगता है कि पूरा बाल में हो गया, अब कोई रिकवरी नहीं हो सकता। लेकिन जो लोग उस समय पे अच्छा सा अपना लाइफस्टाइल करने लग जाते हैं, प्रॉपर से सब कुछ करने लग जाते हैं, तो उनका Hair Regrowth बहुत इजीली हो जाता है। तो वही है, आप कब ऑब्जर्व कर पाते हो कि आपका हेयर लॉस वो वाली चीजें कैसा है। तो ये चीज मैं बता रहा हूँ, जैसे कि मैं जब यूट्यूब पे वीडियोस बनाना मतलब शुरू किया था, तो एक तो वीडियो बनाने से पहले मेरा एक बॉल्डनेस हुआ था एक बारी, लेकिन दो बार आपके साथ जब इंटरेक्ट कर रहा हूँ वीडियोस के थ्रू, तो इन चार पांच सालों के बीच में एक दो बार इसके बीच में भी मेरा हेयर लॉस हुआ है। रूटीन वैसा चीज है कि जब तक आप फॉलो करोगे आपको फायदा मिलेगा, फॉलो नहीं करोगे, मैं ये खुद भी बोल रहा हूं, अगर मैं अभी बोल रहा हूं फॉलो नहीं करूंगा तो जो बचे हैं बाल वो चले जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, मैं अपने बाल को नहीं बचा पाऊंगा क्योंकि मेरा भी जेनेटिक वीक है। जैसे ही लाइफस्टाइल खराब होगा वो सब कुछ चीजें रिवर्स में जाने लग जाएगी। तो बस यही चीज है, अगर आप ये एक्सेप्ट कर लोगे तो टेंशन की कोई बात ही नहीं है। एंड मेरा नेचर है, माइंड है, हेयर से रिलेटेड वो काफी ज्यादा पॉजिटिव हो चुका है। मैं उतना टेंशन अब लेता ही नहीं हूँ हेयर्स के ऊपर में। अब हेयर लॉस, Hairfall और Hair Regrowth के टर्म में आपका जो एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है वो है blood circulation. And blood circulation कराना आपको बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो इसमें मैं तीन मेथड को रखूंगा जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप अपने हिसाब से किसी भी मेथड पे जा सकते हो एंड मैं आगे भी आपको पता चल जाएगा किस कंडीशन में आप किस चीज को रखो। तो सबसे जरूरी है ब्लड सर्कुलेशन को अच्छा करने के लिए वो है अपना बेसिक एक्सरसाइज। और एक्सरसाइज ऐसा नहीं कि आप एक्सट्रीम में डंबल बम्बल ऐसा मार रहे हो, नहीं, होम बॉडी वेट वर्कआउट अगर आप आधे घंटे बीस मिनट इवन की पंद्रह मिनट भी हफ्ते में चार दिन भी एटलीस्ट कर लेते हो तो वो चीजें आप काफी हद तक मेंटेन कर सकते हो, जिसमें आप हेड स्टैंड भी कर सकते हो वॉल का सपोर्ट लेके, क्योंकि मैं खुद एक्सेप्ट कर रहा हूं, मैं कभी हेड स्टैंड मैंने भी वॉल का सपोर्ट लेके ही किया है। ये चीजें आप कर सकते हो क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होने के लिए आपका एक्सरसाइज करना बहुत जरूरी है। एंड मैंने पिछली वीडियोज में बता रखा है, एंड जो लोग जिम जाते हैं फिर तो उनको सोचना ही नहीं है भाई कि आपका कोई ब्लड सर्कुलेशन से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम होने वाला है, तो आप आराम से वर्कआउट वगैरह करो। सेकंड जो चीज है ब्लड सर्कुलेशन के लिए वो एक ऑयलिंग। ऑयलिंग आप कोई भी नेचुरल ऑयल से कर सकते हो एंड बहुत सारे अच्छे ऑयल्स भी आते हैं, कोई भी नेचुरल ऑयल आप यूज करो तो कोकोनट, सरसों का ऑयल यूज कर सकते हो, तो वो आप यूज कर सकते हो। एंड बहुत सारे आयुर्वेदिक ऑयल्स भी आती हैं तो वो भी आप कर सकते हो, लेकिन नेचुरल ऑयल जो बेसिक है सिंपल उससे ही करो। हफ्ते में दो बार आप ऑयलिंग आराम से कर लो। एंड अगर आपके बाल बहुत ज्यादा लंबे हैं एंड आपका बहुत ज्यादा एक्सट्रीम Hairfall हो रहा है तो उस कंडीशन में मैं कहूंगा कि अपने बालों को इतना छोटा या इससे थोड़ा बड़ा आप रख लो आर्मी कट, थोड़ा गेंसब स्टाइल, बज कट वगैरह हेयर स्टाइल आप रखो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आपके बाल जब उलझ के टूटेंगे ऑयलिंग के टाइम पे, हाथ में चिपके हुए रहेंगे तो थोड़ा निराशा होता है, वो चीज़ें थोड़ा आपको परेशान करेगी, क्योंकि शुरुआत में आदत हो जाएगा तो फिर आपको टेंशन नहीं होगा, क्योंकि बाल जैसे जैसे मजबूत होगा। लेकिन अच्छा रहेगा कि आप बाल छोटे कर लो कि हाथ में वो दिखे ही नहीं, तो उससे मोटिवेशन मिलता है, तो अच्छा रहता है। आराम से ऑयलिंग कर लो 10 से 15 मिनट, 10 मिनट आप आराम से हाथों से चंपी करो अपने बालों को, उसके बाद फटाक से आधा घंटा ऑयलिंग ऑयल छोड़ के उसके बाद सिंपल सा कोई भी सिंपल शैम्पू से आप शैम्पू कर लो वीक में दो बार की। एंड अगर मैं अपनी बात करूँ तो अब तो मेरा ये सीन हो चुका है कि डैंड्रफ जब होता है तो डैंड्रफ वाला शैम्पू यूज करता हूँ, नहीं तो नॉर्मल शैम्पू मैं पंद्रह से पंद्रह दिन में यूज करता हूँ, क्योंकि आजकल ये जो केमिकल वाले सारे शैम्पू जो है हमारे गुड बैक्टीरियाज को हमारे स्किन से खत्म कर देता है, जिससे भी बहुत ज्यादा Hairfall होता है। उसका एक आप एग्जाम्पल ये भी देख सकते हो कि जो हमारे रोड पे जो स्लम्स में जो लोग रहते हैं उनके बाल नहीं झड़े हुए रहते हैं। एक तो स्ट्रेस नहीं लेते हैं, क्योंकि स्ट्रेस का बहुत बड़ा कनेक्शन है। मैं सो एक वीडियो स्ट्रेस पे बनाने का कोशिश करूंगा, क्योंकि मैं खुद बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में इन्वॉल्व रहता हूँ एंड काफ़ी हद तक अब इसको मैनेज करने के लिए मैं सीख रहा हूँ। तो आप बता देना, एक स्ट्रेस पे बहुत ही अच्छा वीडियो अपने एक्सपीरियंस से मैं आपके लिए बता दूँ तो बना सकता हूँ, आप लोग कमेंट करना। तो वैसा ही चीज़ है। तो आप देखते होंगे कि स्लम्स वगैरह में लोगों के बाल इतने अच्छे रहते हैं, तो एक स्ट्रेस तो एक कारण है ही, उसके बाद वो है कि वो बालों से रिलेटेड उतना केयर तो नहीं ही करते हैं, तो जिस कारण से क्या होता है उनके गुड बैक्टीरिया ये सब ज़्यादा क्लीननेस भी ओवर, जब आप किसी भी चीज़ को क्लीन कर दोगे ना तो केमिकल्स हम लोग जो शैम्पू यूज करते हैं उसमें भर भर के केमिकल होते हैं, इससे हमारे गुड बैक्टीरिया भी, भी खत्म हो जाते हैं, जिस कारण से क्या होता है कि हमारे बाल जल्दी झड़ने लग जा रहा है, सब कुछ ये होने लग जा रहा है। तो ये भी एक कारण हो सकता है, ये मेरा ओपिनियन है। बाकी जो तीसरी ब्लड सर्कुलेशन के लिए जो चीज है वो है आप मिनॉक्सिडिल का यूज कर सकते हो। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मिनॉक्सिडिल ये है एज ग्रुप के हिसाब से। जैसे अगर आपने नेचुरली मैंने जो भी चीजें बताई वो आप ट्राई करके थक चुके हो लंबे टाइम तक, दो साल से नेचुरली ट्राई कर रहे हो, लेकिन आपका Hair Regrowth फास्ट नहीं हो रहा है, वर्स्ट वर्स्ट और भी खराब होते जा रहा है, तो मैं डेफिनेटली कहूंगा मिनॉक्सिडिल की तरफ जा सकते हो, क्योंकि मैंने खुद यूज किया है एक टाइम पे, बताया था पिछली वीडियो में चार से पांच ही महीना के लिए, उसके बाद फिर मैं नेचुरली आ गया था, तो वो सब वीडियो आप देख लेना, आपको पता चल जाएगा। क्योंकि जब आप अगर हेयर ट्रांसप्लांट भी करवाते हो ना तो आपको डॉक्टर कम से कम लंबे समय तक, सालों साल आपको मिनॉक्सिडिल यूज करने का सलाह देते हैं। तो क्यों ना अगर आपका बर्स्ट कंडीशन होते जा रहा है एंड ये आप सोच रहे हो कि मिनॉक्सिडिल से ऐसा मैंने सुन रखा है, बहुत सारे अफवाह साइड इफेक्ट्स होते हैं, लेकिन बहुत मिनिमम, वो ऐसा साइड इफेक्ट्स नहीं, मुझे मेरे केस में मुझे कोई साइड इफेक्ट नहीं हुआ था। हाँ, लेकिन ये होगा कि वो थोड़ा सा वो जो जमता है ना मिनॉक्सिडिल, तो एक डैंड्रफ ज्यादा बनता है, तो डैंड्रफ के लिए सिंपल सा एक कीटाकोनाजोल का कोई भी आप शैम्पू यूज कर सकते हो सॉल्यूशन वाला। मैंने बताया ही रखा है कि आप डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा अच्छा एंटी डैंड्रफ शैम्पू का जो मेरे डॉक्टर ने मुझे सजेस्ट किया था। मेरे भैया यूज कर रहे हैं वो है मैन मेथड्स का मिनॉक्सिडिल टॉपिकल फाइव परसेंट। भैया का मिनॉक्सिडिल है जो यूज कर रहे हैं और उन्हें तकरीबन अब आठ से नौ महीने हो चुका है मिनॉक्सिडिल यूज करते करते, और उनका इस जगह से बाल बहुत अच्छे से हो गया। तो यहाँ से तो बहुत ईजिली मैन मेथड्स के इस मिनॉक्सिडिल से उनका रीग्रो हो गया है। तो आप भी मिनॉक्सिडिल ये ड्रॉपर से यूज कर सकते हो। मैं तो अभी यूज नहीं कर रहा हूँ इसलिए आपको यूज करके दिखाऊंगा नहीं। तो आप आराम से ये लेके जहां पे भी आपको है ऐसे करके, और ये है स्प्रे बॉटल, आप स्प्रे कर सकते हो इसे। आप इसे सुबह में एक एम एल लगा लो, रात में एक एम एल लगा लो। मिनॉक्सिडिल सिंपल सा एक वैसोडाइलेटर है जो आपके जहां पे भी आप लगाओगे उतना एरिया का ब्लड सर्कुलेशन बहुत ज्यादा फास्ट कर देता है। तो आपके जितने भी बहुत ज्यादा वीक बाल है उसको हटा देता है। उसके बाद वो धीरे धीरे न्यू बेबी हेयर्स आते हैं, फिर अच्छा सी ये रिकवरी करता है। तो वैसा ही मिनॉक्सिडिल वर्क करता है, ये मैं खुद एक्सपीरियंस कर चुका हूँ। बाकी एक अच्छा मल्टीविटामिन भी मैंने बता रखा है वीडियोज में, तो आप एक अच्छा मल्टीविटामिन भी साथ में ले सकते हो अगर आपका बहुत ज्यादा एक्सट्रीम कंडीशन है। तो ये सारे तरीके हैं एज ग्रुप के हिसाब। मैं जितना कोशिश कर रहा हूँ कोशिश कर रहा हूँ। अब मुझे लगेगा कि मेरा बाल बर्स्ट होते जा रहा है, बहुत ज्यादा खराब होते जा रहा है, तो मैं डेफिनेटली फिर से मिनॉक्सिडिल पे स्विच करूंगा। और मुझे लगेगा कि मुझे अब मिनॉक्सिडिल की जरूरत है तो मैं डेफिनेटली मिनॉक्सिडिल लगाऊंगा एंड उसका रिजल्ट भी आपको शो करूंगा लाइव कि कितना मेरा रिकवरी हुआ। मैं वीडियो बना लूंगा और फिर आपका जो मेरा जो छह महीने का कोर्स का वो उसके बाद जो मेरा हेयर रिकवर करेगा उसका ही वीडियो बना लूंगा। लेकिन अभी फिलहाल मैं यूज नहीं कर रहा हूं। बाकी इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से डायरेक्टली परचेज कर सकते हो। इवन की डॉक्टर का कंसल्ट आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा, जाके आप चेकआउट कर लेना एंड इसे आप आराम से यूज कर सकते हो। तो मिनॉक्सिडिल का कोर्स कभी भी करो तो मैं कहूंगा कि छह महीने तो एटलीस्ट करो यार, नहीं तो छह महीने साल भर आप आराम से करो, जिससे कि आपका फुल रीग्रोथ हो सके। ये पेशेंस का चीज है। सबसे अच्छी बात यह है इस मिनॉक्सिडिल की कि यह है अल्कोहल फ्री एंड इसमें प्रोकैपिल भी है। तो ये चीजें Hair Regrowth में बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है और अल्कोहल फ्री है तो आपको ज्यादा इचनेस वगैरह कुछ नहीं होगा। एंड रही डर्मा रोलर की बात, डर्मा रोलर भी आप यूज कर सकते हैं ब्लड सर्कुलेशन के लिए, वो भी बहुत ही अच्छी चीज है। सिंपल सा आपको डर्मा रोलर वीक में दो बार यूज करना है सारे डायरेक्शन में, और उस पर वीडियो बना हुआ है तो आप देख लेना मेरे चैनल पे कि डर्मा रोलर कैसे यूज करना है। तो ब्लड सर्कुलेशन के लिए वो भी बहुत ही अच्छी चीज है। अब जो आखिरी चीज मैं बोलूंगा आपको Hair Regrowth जर्नी में अपने आप को ठीक करने के लिए, वो है अपने स्ट्रेस को मैनेज करना। शुरुआत में मुझे भी पता है बहुत स्ट्रेस होता था, अपने बालों को ही देखता था, गिनते रहता था कि क्या होता है। लेकिन अब क्या हो गया, इतने लंबे टाइम तक मुझे पांच साल हो चुके ये वाला सीन, सब हेयर लॉस वगैरह, वीक हेयर्स का प्रॉब्लम होते होते। तो अब क्या हो गया है कि मैं अपने स्ट्रेस को मैनेज करना काफी ज्यादा सीखते जा रहा हूँ, जिस कारण से मुझे अब उतना टेंशन बिल्कुल भी नहीं होता है, टेंशन सही में अब नहीं होता है। तो वही चीज़ है, स्ट्रेस को आप मैनेज करना सीखो, क्योंकि मुझे पता है कि जब मैं स्ट्रेस में रहता था तो अच्छे डाइट वर्कआउट भी करता था ना, तो Hairfall बहुत ज़्यादा होता था। मैं डेली ऐसे करके देख रहा हूँ बाल, वो सारी चीज़ें ओसीडी देख रहे हो कि हाँ मेरा लाइफस्टाइल ठीक है, वो रूटीन अच्छा है, तो आपको ये डेली चेक चेक नहीं करना है कि सिंपली सा कूल होके अपना रूटीन फॉलो करो। एंड अगर आप बहुत ज्यादा स्ट्रेस लोगे तो टेस्टोस्टेरोन भी लो होता है एंड कई बार लो टेस्टोस्टेरोन की प्रॉब्लम से भी हेयर लॉस का सामना करना पड़ता है। हाई टेस्टोस्टेरोन से डीएचटी वाली भी प्रॉब्लम आती है, मानता हूँ, वो बॉडी बिल्डर्स लोग जो लोग पेल के अच्छा डाइट लेते हैं तो उनके साथ होता है। लेकिन जो लोग जिनको जिम से कोई मतलब नहीं है, जिम फ्रीक नहीं, नॉर्मल एक मिडिल क्लास लड़के जो बस फन एंजॉय करते हैं, पढ़ाई स्टडी, तो वो लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं तो लो टेस्टोस्टेरोन बहुत ज़्यादा हो जाता है अगर वो बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी में। अगर आप बोलोगे तो आप बताना नीचे कमेंट में, तो मैं एक टेस्टोस्टेरोन पे भी बहुत ही बेस्ट वीडियो ले आऊंगा, क्योंकि टेस्टोस्टेरोन मेल्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हार्मोन्स है, हमारे फुल बॉडी ग्रोथ के लिए, इवन की सब कुछ के लिए। यही चीज़ है, आप स्ट्रेस को मैनेज करना सीख जाओ तो बहुत ही अच्छा रहेगा। हर एज ग्रुप के लिए Hair Regrowth का जो प्रोसेस है वो फास्ट एंड स्लो वर्क करता है। कोई भी शॉर्टकट चीजों पे मत जाओ, वो सारे फेक चीजें हैं। एंड जो चीजें सॉल्यूशन सच में वर्क करता है वो चीजें मैंने आज आपको बता दिया, इससे ज्यादा कुछ नहीं होता। बाकी फिर वो तो चीजें हैं कि जिनका पूरा हेयर लॉस हो गया, हेयर ट्रांसप्लांट, वो बहुत तरीके, फिर पीआरपी सेशन, बहुत सारे, वो फिर खर्चों का चीज है, उसमें पैसे लगते हैं। ये चीजें हैं आप कोई भी कर सकता है आराम से। और मैं भी तो अभी तक इस यही सारी चीजों में हूँ, मैंने भी अभी कहाँ हायर खर्चों पे गया हूँ। तो इवन कि अगर मुझे लगेगा फ्यूचर में कि मैं अपने बालों को बचा नहीं पा रहा हूँ तो मैं डेफिनेटली वो सारी चीजों पे भी जाऊंगा। एट the end अगर मैं अपने बालों से प्यार कर रहा हूँ तो बचाने के लिए मैं ट्राई करूंगा कि और भी ऊपर का जैसे पीआरपी सेशन वगैरह लेना, ये सारी चीजें, या मिनॉक्सिडिल यूज करना तो मैं करूंगा। जब मुझे लगेगा कि मेरा वर्स्ट होती जा रहा है एंड मेरा लाइफस्टाइल मैं मैनेज नहीं कर पा रहा हूँ ठीक से, तो मैं डेफिनेटली मिनॉक्सिडिल पे भी जाऊंगा। तो ये कंडीशन सिचुएशन के हिसाब से अपना डिसीजन लेना चाहिए, तो वही चीज है। बाकी आप आराम से, जो लोग 21 के एज तक यार टेंशन मत लो, आराम से नेचुरली आप जा सकते हो, नेचुरली आप करो 20-21 के एज वाले। बाकी जिनको लग रहा है कि मेरा बर्स्ट हो रहा है, मैं नेचुरली करके भी मैं नहीं रुक पा रहा हूँ, तो एकदम डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाओ, नीचे लिंक दिया हुआ है, वेबसाइट पे जाओ, डर्मेटोलॉजिस्ट से अपना Hair Condition सब कंसल्ट करो, बात करो, मिनॉक्सिडिल लो, मल्टीविटामिन्स लो, आप डेफिनेटली जा सकते हो। इस पर देर नहीं करना है, क्योंकि ट्रांसप्लांट के बाद भी आपको मिनॉक्सिडिल यूज करना ही करना है, तो फिर उस चीज के लिए क्यों वेट करना। आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना, एंड अगर आपने इंस्टाग्राम पे अभी तक फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। एंड अगर आप चैनल पे नए हो, न्यू व्यूअर्स हो, तो आप लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना। एंड जो लोग पुराने व्यूअर्स हैं वो भी बेल आइकन चेक कर लें, क्योंकि मैं शॉर्ट्स वीडियो में भी अब कुछ सोच रहा हूँ कि शॉर्ट वीडियो भी कभी कभार मैं डाल दिया करूँ अगर मैं लॉन्ग नहीं डाल पाता हूँ। मिलते हैं आपसे किसी अगली बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए thank you.